हेलो फ्रेंड्स, मैं अजय आप लोगों को LINCOLN CLASSES में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस video में आप लोगों को current affairs के क्वेश्चन बताए जाएंगे। दोस्तों एक क्वेश्चन जो है आपको 6 मंथ के अंदर का क्वेश्चन होगा और यह video आपका पार्ट 1 होगा और हर पार्ट में आपको 100 क्वेश्चन मिलेंगे। तो आइए इस video को देखिए। यदि यह video आप लोगों को अच्छा लगे तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, video को लाइक करें और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताएं कि यह video आप लोगों को कैसा लगा। तो आइए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किसे एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2019 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों किरण मजूमदार शॉ को, किरण मजूमदार शॉ को एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2019 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में जारी नवीनतम आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में किस खिलाड़ी को पहला स्थान मिला? तो दोस्तों विराट कोहली को आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में विराट कोहली को पहला स्थान दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कालिया योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो दोस्तों कालिया योजना की शुरुआत उड़ीसा राज्य सरकार ने की है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में जल साथी कार्यक्रम किस राज्य सरकार ने चालू की है? तो केरल सरकार ने चालू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Maharana Pratap the in the invisible warriors किसके द्वारा लिखी गई है? Reema Huja, Reema Huja. Next question है, वीजा की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो दोस्तों पीवी सिंधु को। दोस्तों पीवी सिंधु को वीजा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही आत्मकथा lesson life taught me unknowingly किससे संबंधित है? अनुपम खेर। दोस्तों इसका आंसर है अनुपम खेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएसजी के के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो दोस्तों अनूप कुमार सिंह को एनएसजी के नए महानिदेशक के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली एथेनॉल से चलने वाली बाइक लॉन्च की है? तो टीवीएस कंपनी ने एथेनॉल से चलने वाली बाइक लॉन्च की है। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, हाल ही में एनएसई के अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? Girish Chandra Chaturvedi. Girish Chandra Chaturvedi NS NSE के अध्यक्ष चुने गए हैं। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नए नियंत्रक महालेखाकार कौन बने हैं? तो दोस्तों सोमा रॉय, सोमा राय सीजीए के महालेखाकार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए ब्रेक द चेन अभियान की शुरुआत की है? तो दोस्तों केरल सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डेफो एक्सपो 2020 की शुरुआत कहां से की गई है? तो दोस्तों लखनऊ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे आईसीसी द्वारा ODI player of the year का पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों ODI player of the year का पुरस्कार रोहित शर्मा को दिया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, हाल ही में ओमान के नए सुल्तान कौन बने हैं? सैयद हैथम बिन तारिक अल सैद, ये जो है ओमान के नए सुल्तान बने हैं। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम सरकार ने हाल ही में अभिनंदन योजना लॉन्च की है, यह योजना किससे संबंधित है? तो दोस्तों शिक्षा सब्सिडी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस देश को राष्ट्रमंडल में आधिकारिक रूप से फिर से शामिल कर लिया गया है? इसका आंसर है मालदीव। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस देश से 324 भारतीयों को कोरोना वायरस की वजह से भारत लाया गया? तो दोस्तों इसका आंसर है चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फ्रांस में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जावेद अशरफ को। दोस्तों इसका आंसर है जावेद अशरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने पीएम किसान मोबाइल ऐप का शुभारंभ किया? नरेंद्र सिंह तोमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोइंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राजलक्ष्मी सिंहदेव, राजलक्ष्मी सिंहदेव को। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा बद्रीनाथ और केदारनाथ मंदिर के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों त्रिवेंद्र सिंह रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न हुए फिल्म फेयर अवार्ड 2020 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता? दोस्तों गली बॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर है संजय कोठारी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बर्लिन के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म उत्सव में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किसने किया? एस जयशंकर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय पतंग उत्सव किस राज्य में आरंभ हुआ है? तो इसका आंसर है Gujarat. Next question, traffic index 2019 के मुताबिक विश्व का सबसे अधिक ट्रैफिक वाला शहर निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में जारी सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स जिसको स्थिरता सूचकांक में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा? तो दोस्तों नॉर्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुख्यमंत्री दाल भात योजना किस राज्य की सब्सिडी वाली खाद्य योजना है? तो दोस्तों यह झारखंड की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताइवान का राष्ट्रपति किसे चुनाव किस सॉरी ताइवान का राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता? तो दोस्तों तंसाई इंगवेन, तंसाई इंगवेन ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीरंदाजी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनाडा में भारत का नया उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों अजय बिसारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस देश ने हाल ही में कोरोना वायरस की पाँच मिनट में पुष्टि करने वाली टेस्ट किट को लॉन्च किया है? तो दोस्तों अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, missing in action the prisoners who never came back नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? चंदर सुता डोगरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 2021 के world golf hall of fame में किसे शामिल किया जाएगा? तो टाइगर वुड्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ICC test cricket of the year किसे चुना गया है? ICC test cricket of the year Virat Kohli को चुना गया है दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों के श्रीकांत, अंजुम चोपड़ा दोनों को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या मामले में ऐतिहासिक फैसला कब सुनाया गया? 9 नवंबर 2019 को दोस्तों। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीएए के विरोध में प्रस्ताव पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो दोस्तों केरल। दोस्तों यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर कर दें। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोल इंडिया के नए सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? प्रमोद अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इंडियन रेलवे के द्वारा किस शहर में कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाला पहला संयंत्र स्थापित किया गया है? तो इसका आंसर है भुवनेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस एयरलाइंस में अपनी 100% हिस्सेदारी बेचने की पेशकश की है? तो दोस्तों एयर इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश सर्वाधिक ऊंचाई पर फैशन शो आयोजित करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है? तो दोस्तों नेपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों नेशनल वोटर्स डे जो है 25 जनवरी को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना के उप प्रमुख निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारतीय सेना के उप प्रमुख जो बने हैं लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी बने हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने साल 2020 को year of nurse and midwife घोषित किया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में I T T F की जारी ताज़ा रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? मानव ठक्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन रेलवे ने आरपीएफ का नाम बदलकर क्या नाम रखा है? तो दोस्तों भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा नाम रखा है।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सारा टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा किया, वह किस देश से है? वह ऑस्ट्रेलिया से है। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और जापान के बीच होने वाली एक्सरसाइज शून्य मैत्री का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपाल रेड्डी किस राज्य के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं? दोस्तों मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पारदर्शी तरीके से भूमि अधिग्रहण करने के लिए भूमि राशि पोर्टल किसने शुरू किया है? सड़क परिवहन एवं राज्य मार्ग मंत्रालय ने किया है। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा सदस्य बनने वाले पहले पूर्व मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? रंजन गोगोई। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिच रेटिंग्स ने 2021 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों 5.1 परसेंट। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 200 ml हैंड सैनिटाइजर की कीमत कितने रुपए तय किए हैं? तो दोस्तों सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च को मनाया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? 8 मार्च को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने Times of India sports awards 2019 में cricket of the year award जीता है? तो दोस्तों रोहित शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने हैदराबाद मेट्रो के साथ क्यूआर आधारित टिकटों के लिए समझौता किया है? तो दोस्तों पेटीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? M I T. Next question है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार बैंक खातों में महिलाओं का स्वामित्व बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? 77 परसेंट। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय तटरक्षक अभ्यास S A R A X 2020 कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय मुक्केबाजी कौन बनी? तो दोस्तों पूजा रानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन helpline number zero one one two six five six five two eight five का शुभारंभ किसने किया?
तो दोस्तों डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 रिपोर्ट में शीर्ष स्थान पर रहा? तो दोस्तों फिनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन ने किसे दुनिया में सर्वकालिक सबसे महान नेता चुना है? तो महाराजा रंजीत सिंह को। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में फगली उत्सव मनाया गया है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो दोस्तों पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने स्वयं सहायता समूह के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाया है? तो दोस्तों ओडिशा सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवें डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? <coughs> Sorry, V Praveen Rao. Next question है आपका, फोन पे ने यूपीआई लेन देन की सुविधा के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों आईसीआईसीआई के साथ। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के कौशल विकास के लिए डिजी पिवोट कार्यक्रम शुरू किया गूगल इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डब्ल्यूईएफ की यंग ग्लोबल लीडर्स की सूची में किसे शामिल किया गया है? तो दोस्तों गौरव गुप्ता, बायजूस रविंद्रन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर आरोग्य मित्र की नियुक्ति की घोषणा की है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे world golf hall of fame में शामिल किया गया है? टाइगर वुड्स को। दोस्तों यदि यह क्वेश्चन यदि आप लोगों को अच्छा लगे तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले यदि अभी आपने नहीं किया है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य की सरकार ने उत्तरायण योजना के तहत 33 स्टेडियमों के निर्माण की घोषणा की है? तो असम सरकार। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाक विभाग ने कहाँ एक मुफ्त डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा को शुरू किया है? लॉकर सेवा, सॉरी, लॉकर सेवा को शुरू किया है। तो दोस्तों कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bharat global animal protection index में कौन से स्थान पर रहा? तो दूसरे स्थान पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दुनिया में सबसे ज्यादा नुकसान झेलने वाले अरबपतियों में कौन शीर्ष स्थान पर है? तो बर्नार्ड अर्नोल्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का पहला जीवित पाक कला संग्रहालय को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है, एक किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इसका आंसर है मणिपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केपीएमजी के 2020 वैश्विक प्रौद्योगिकी उद्योग नवाचार सर्वेक्षण में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो दोस्तों सिंगापुर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दुनिया की इकलौती सफेद महिला जिराफ की मृत्यु हुई है? तो केन्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऑब्जर्वर ऐप लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? तो दोस्तों ऑब्जर्वर जो ऐप है उसको लॉन्च करने की घोषणा चुनाव आयोग ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों पद्मनाभन गोपालन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीती है? तो दोस्तों कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में पारंपरिक फूल देई त्योहार शुरू हुआ है? तो दोस्तों उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों फिलीपींस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में रोपैक्स यात्री नौका लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों महाराष्ट्र। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, किस ई कॉमर्स कंपनी ने लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एजियन के साथ ए ई जी ओ एन के साथ साझेदारी की है? फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national company law appellate tribunal के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ए है बंसीलाल भट्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका, दोस्तों यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो जरूर अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दें। राष्ट्रीय मुनाफाखोरी प्राधिकरण ने किस कंपनी पर 75 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? पतंजलि। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुध निर्माण दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों 18 मार्च को आयुध निर्माण दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो दोस्तों राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां वर्ल्ड सिटीज समिट का आयोजन किस शहर में हुआ? तो दोस्तों इसका आंसर है सिंगापुर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस कब मनाया गया? तो 20 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने अर्थव्यवस्था में स्थिरता बनाए रखने के लिए कितने करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है? तो दोस्तों तीस हजार करोड़।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया गया। एच I L India ने किस बैंक के साथ मिलकर ग्राहक भुगतान पोर्टल लॉन्च किया है? तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। और दोस्तों इस तरह से इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, किस राज्य की सरकार ने पुलिस स्टेशन आगंतुक सर्वेक्षण प्रणाली शुरू किया है? तो हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों आपने देखा इस तरह से इस video में आपको टोटल हंड्रेड क्वेश्चन बताए गए हैं, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों अभी लॉकडाउन है, आपको पता है, और हमारा देश जो है कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुका है और हमारे देश में जो है 6000 से ऊपर मामले हमारे देश में आ चुके हैं, 200 से ऊपर लोगों की मृत्यु हो चुकी है। तो आप लोगों से निवेदन है, जितने भी स्टूडेंट इस बात को सुन रहे होंगे वह अपने घर में रहें और अपने से जो बड़े बुजुर्ग हैं उनसे थोड़ा दूरी बनाए रखें और सभी को आग्रह करें कि वह भी घर में ही रहें। तो इस video में बस इतना ही, और फिर आपका नेक्स्ट पार्ट आएगा, उसमें फिर से आपको हंड्रेड क्वेश्चन बताए जाएंगे। और इसी तरह से आप लोग अपना जो समय जो आपको मिला है चौबीस घंटा घर में रहने का, उसका फ़ायदा उठाइए और अपने घर में रहिए और अपने माता पिता का ख्याल रखिए। धन्यवाद।